Good morning to all of you. Vasu concept YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी क्लास का टॉपिक है Indian Geography और Indian Geography में आज हम, क्योंकि ये डेमो क्लास है, इसके बाद की आपकी सभी क्लासेस डेली बेसिस पे ऐप पे रहेंगी, वासु कंसेप्ट एप्लीकेशन पे, तो उस पे डेली बेसिस पे क्लास रहेंगी। आज की हमारी क्लास डेमो क्लास है, जिसके अंदर हम जानेंगे भारत के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन, भारत की स्थिति, भारत के कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं, कहाँ पे भारत एशिया कॉन्टिनेंट में स्थित है, इसके अलावा ग्लोब पे भारत की स्थिति क्या है, विश्व में भारत की स्थिति कहाँ है, कौन से गोलार्धों में भारत आता है, तो ये सब आज हम इस क्लास में जानेंगे। देखिए, 15 अगस्त 1947, 15 अगस्त 1947 स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत एक लोकतांत्रिक देश बना। भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यानी भारत में जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है, तो इसीलिए हम क्या हैं, हम एक लोकतांत्रिक देश हैं। भारत एक लोकतांत्रिक देश है। वर्तमान में क्योंकि भारत के जो राज्य हैं वो बदलते रहे हैं संख्या के अंदर, तो प्रेजेंट की अगर हम बात करें तो भारत में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। राजधानी नई दिल्ली। भारत की भौगोलिक स्थिति हम जानते हैं क्योंकि ज्योग्राफी की हमारी क्लास है। इससे पहले हम ये देख चुके हैं, जो पीछे की क्लासेस हमने की थी उनमें से हमने एक क्लास में ये जाना था कि किसी भी देश की स्थिति जानने के लिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाएं, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, और ये दोनों ही रेखाएं काल्पनिक हैं, इनको खींचा गया है मानव के द्वारा ताकि हर देश की हर स्थान की स्थिति का पता चल सके। तो भारत की स्थिति जानने के लिए भी हमें किसका यूज करना होगा, अक्षांश और देशांतर रेखाओं, सॉरी अक्षांश और देशांतर रेखाओं का। अक्षांशीय दृष्टि से भारत उत्तरी गोलार्ध में और देशांतरीय दृष्टि से भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अभी हम मैप में देखते हैं कि किस तरह से उत्तर और पूर्वी गोलार्ध में भारत की स्थिति है। देखिए, ये है इक्वेटर, विषुवत रेखा 0 डिग्री। इस रेखा के नॉर्थ पोल की साइड तक, यानी यहां पे है नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव, तो विषुवत रेखा से उत्तरी ध्रुव तक ये जो पार्ट है ये कहलाता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, उत्तरी गोलार्ध। और विषुवत रेखा के दक्षिण में यहाँ सदर्न पोल, साउथ पोल, ये वाला भाग कहलाता है विषुवत रेखा के दक्षिण में ये दक्षिणी गोलार्ध। ठीक इसी तरह से ये तो हमने देखा अक्षांश के हिसाब से। अब हम देखते हैं देशांतर रेखाओं, यानी लॉन्गिट्यूड के हिसाब से, लॉन्गिट्यूड के अकॉर्डिंग जो लॉन्गिट्यूड के ईस्ट साइड में ये वाला पूरा पार्ट जो है ये पूरा आता है ईस्टर्न हेमिस्फेयर में, पूर्वी गोलार्ध, और जीरो डिग्री के वेस्ट साइड में ये है वेस्टर्न हेमिस्फेयर, पश्चिमी गोलार्ध। तो अब हम बात करें कि हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है, कैसे कि हमने एक तो देखा है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, एक सदर्न हेमिस्फेयर, जिसका डिवीजन हमने किया है लैटिट्यूड यानी अक्षांश रेखाओं के आधार पे, और अक्षांश में भी जीरो डिग्री को आधार बना करके हमने जीरो डिग्री के नॉर्थ साइड में उत्तरी गोलार्ध और दक्षिण साइड में दक्षिणी गोलार्ध, दो पार्ट में डिवाइड किया। अब हम बात करें लॉन्गिट्यूड की, देशांतर रेखाओं की, तो देशांतर रेखाओं को आधार बनाकर यानी जीरो डिग्री देशांतर रेखा को आधार बना करके जो पूर्व में है हिस्सा वो पूरा पूर्वी गोलार्ध, और जो वेस्ट में है, पश्चिम में है, वो पश्चिमी गोलार्ध। तो बेसिकली हमारे चार गोलार्ध हैं, eastern hemisphere, western hemisphere, northern hemisphere और सदर्न हेमिस्फेयर। और ये चारों ही गोलार्ध विभाजित किए गए हैं लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड को zero degree latitude, zero degree longitude को आधार बना करके। ठीक है, तो अब हम भारत की स्थिति देखें, क्योंकि स्थिति जानने के लिए हमें अक्षांश रेखा की और देशांतर रेखा दोनों की ही जरूरत होती है। तो देखिए भारत की स्थिति कहाँ पे आ रही है, ये रहा हमारा प्यारा देश भारत। तो भारत की स्थिति अगर हम जीरो डिग्री देशांतर के हिसाब से देखें तो ईस्टर्न हेमिस्फेयर में, जीरो डिग्री लैटिट्यूड यानी अक्षांश रेखा विषुवत रेखा के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये आता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में। तो भारत की स्थिति है नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फेयर में। अब ये बात आपको ध्यान हमने किसके द्वारा की है, मैप के द्वारा, तो अब आपको ये बात ध्यान रहनी चाहिए कि भारत की स्थिति है नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फेयर में। और एशिया कॉन्टिनेंट, देखिए एशिया कॉन्टिनेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये जो आपको द्वीपीय देश दिखाई दे रहे हैं ये कहाँ पे आते हैं, ये सदर्न हेमिस्फेयर में भी आ रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है ना। लेकिन एशिया का सबसे ज्यादा भाग कहाँ आता है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में आता है। ठीक है, और वेस्टर्न हेमिस्फेयर में एशिया नहीं है, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है कि नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फेयर में एशिया है, वेस्टर्न हेमिस्फेयर में एशिया नहीं है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में भी है, सदर्न हेमिस्फेयर में भी है। ठीक है, क्योंकि येलो कलर से आपको जितना भी पार्ट दिखाई दे रहा है वो एशिया के ही द्वीपीय देश हैं, जैसे इंडोनेशिया हो गया। देखिए अब हम जानते हैं अक्षांश और देशांतर के हिसाब से हमने देख लिया कि भारत जो है वो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अब हम देखते हैं कि भारत की स्थिति कितने डिग्री से लेकर के कितने डिग्री अक्षांश रेखा में और कितने डिग्री देशांतर रेखा से कितने डिग्री देशांतर रेखा के बीच में स्थित है भारत। तो देखिए, अड़सठ डिग्री सात, ये है देशांतर रेखाएँ। जो भी रेखाएँ आपको वर्टिकल दिखाई दे रही हैं वो हैं देशांतर रेखाएँ। तो अगर हमें पूर्व से पश्चिम भारत का विस्तार बताना है, पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम, बात तो एक ही है, तो पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम, क्योंकि हम इस साइड से काउंट कर रहे हैं, क्योंकि हमारी ज़ीरो डिग्री कहाँ पे है, देखिए हम पश्चिम से पूर्व की तरफ बढ़ रहे हैं, पश्चिम से पूर्व की तरफ। कारण क्या है, ज़ीरो डिग्री को आधार बनाया है ना, तो इसीलिए हम स्टार्ट यहाँ से करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। तो यहाँ पे क्या है, अड़सठ डिग्री सात, और ये क्या है, ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा के पैरेलल में, यानी ये जो वर्टिकल लाइन है ये है देशांतर रेखा यानी लॉन्गिट्यूड। तो लॉन्गिट्यूड में हम पहले देखते हैं लॉन्गिट्यूड, क्योंकि पश्चिम से पूर्व तक हम विस्तार देख रहे हैं भारत का, तो अड़सठ डिग्री सात देशांतर रेखा से लेकर के 97 डिग्री 25 यहाँ तक विस्तार है भारत का। ये विस्तार कहाँ से है, पश्चिम से पूर्व तक ये विस्तार है। और पश्चिम से पूर्व तक विस्तार बताने के लिए हमें किसकी नीड है, देशांतर रेखाओं की यानी लॉन्गिट्यूड की। अब अगर हम बात करें उत्तर से दक्षिण, और क्योंकि हम ज़ीरो डिग्री, अब देखिए विश्व कर्क रेखा, सॉरी जो इक्वेटर लाइन है, विषुवत रेखा जो है, उसी को आधार बना करके हम देख रहे हैं। तो देखिए ये ज़ीरो डिग्री से जब हम उत्तर की दिशा में बढ़े, यानी दक्षिण से उत्तर की तरफ हम भारत की स्थिति देख रहे हैं, दक्षिण से उत्तर की तरफ, तो यहाँ से हमने स्टार्ट किया, तो ये है भारत का आठ डिग्री चार भूभाग के हिसाब से। लेकिन यदि अंडमान निकोबार के हिसाब से देखें तो ये आता है छह डिग्री चार। ये अभी हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये है आठ डिग्री चार, ये अक्षांश रेखा है, आठ डिग्री चार से लेकर के सैंतीस डिग्री छह तक अक्षांशीय विस्तार है भारत का। ये अक्षांश रेखाएँ हैं, ये आपको जो दिखाई दे रही हैं ये अक्षांश रेखाएँ हैं। तो यहाँ तक विस्तार है भारत का, और ये आठ डिग्री चार। और हम अंडमान निकोबार को काउंट करें, क्योंकि अंडमान निकोबार भी तो भारत का ही हिस्सा है, तो ये आता है सिक्स डिग्री फोर।
अब देखिए, अक्षांशीय विस्तार 6 डिग्री 4 से सैंतीस डिग्री 6 उत्तरी अक्षांश में, और यदि बात करें मुख्य भूमि की तो मुख्य भूमि 8 डिग्री 4 से भारत की शुरू होती है, जो कि सैंतीस डिग्री 6 तक समाप्त होती है। अब यहाँ पे अगर आपके पास क्वेश्चन ये हो कि भी भारत का अक्षांशीय विस्तार कौन सा है, तो आपको आंसर करना है 6 डिग्री 4 से लेकर के सैंतीस डिग्री 6 तक। कारण क्या है, अंडमान निकोबार जो 6 डिग्री 4 पे है अक्षांश में, तो वो भी तो भारत का ही हिस्सा है, तो इसीलिए 6 डिग्री 4। लेकिन यदि क्वेश्चन की लैंग्वेज में दे रखा हो कि मुख्य भूमि से विस्तार बताना है अक्षांशीय रेखाओं का, तो मुख्य भूमि से विस्तार होगा 8 डिग्री 4, क्योंकि भारत के भूभाग में जम्मू कश्मीर और प्रेजेंट में हम क्या कहेंगे लद्दाख, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख से लेकर के तमिलनाडु तक का विस्तार कितना है, तो वो है 8 डिग्री 4 से लेकर के सैंतीस डिग्री 6 तक। और यदि हम बात करें कि अंडमान निकोबार, तो वहां से 6 डिग्री 4 से लेकर के और उत्तर के अंदर लद्दाख तक में सैंतीस डिग्री 6 तक। तो ये हमारा है अक्षांशीय विस्तार। देशांतरीय विस्तार हम देख चुके हैं अड़सठ डिग्री 7 से लेकर सत्तानवे डिग्री 25 तक, और पूर्वी देशांतर में, क्योंकि पूर्वी गोलार्ध में, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है भारत। भारत एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित है और दक्षिण एशिया की अगर बात की जाए, दक्षिण एशिया जिसमें कौन-कौन से देश आते हैं, पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, इसके अलावा श्रीलंका और मालदीव, ये देश आते हैं दक्षिण एशिया में। तो क्षेत्रफल के हिसाब से भी और जनसंख्या के हिसाब से भी भारत दक्षिण एशिया में भारत सबसे बड़ा देश है, क्षेत्रफल के हिसाब से भी और इसके अलावा जनसंख्या के हिसाब से भी, ठीक है। तो दक्षिण एशिया की यदि बात आए तब भारत सबसे बड़ा क्षेत्रफल और जनसंख्या में सबसे बड़ा देश है दक्षिण एशिया में। अब देखिए भारत का सबसे उत्तरी बिंदु नदर्न पॉइंट भारत का है इंदिरा कोल, जो कि कहाँ पे है, लद्दाख में है। और लद्दाख प्रेजेंट में क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है। ये देखिए यहाँ पे है लद्दाख में इंदिरा कोल, और सबसे नीचे यहाँ पे तो ये है कन्याकुमारी। पहले जब तक लद्दाख जो है वो जम्मू कश्मीर का ही पार्ट था, तो उस समय में बहुत सारे सॉन्ग्स जो बॉलीवुड के सॉन्ग हैं उनमें भी इस तरह के गाने बनते थे कि कश्मीर तू मैं कन्याकुमारी, तो कन्याकुमारी कहते हैं या कुमारी कहते हैं वो पता नहीं है मुझे, वो आप देख लेना। लेकिन देखिए सॉन्ग के थ्रू भी आपको जीके प्रिपेयर करवाया जा रहा था, लेकिन अब वो गलत हो गया है। कैसे कि लद्दाख अब स्वयं एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, और सबसे नॉर्दर्न में क्या है, लद्दाख है, ना कि जम्मू कश्मीर।
जम्मू कश्मीर स्वयं एक यूनियन टेरिटरी बन गया है और लद्दाख भी यूनियन टेरिटरी है। तो सबसे नदर्न पॉइंट, पहले हम कह सकते थे ना कि जम्मू कश्मीर में ही सबसे नदर्न पॉइंट है, क्योंकि जम्मू कश्मीर स्टेट का ही हिस्सा था लद्दाख, लेकिन प्रेजेंट में हम क्या कहेंगे, लद्दाख सबसे नदर्न पॉइंट लद्दाख में। और सबसे सदर्न, सबसे दक्षिणतम हिस्सा भूभाग का अगर बात करें तो कन्याकुमारी, और इसके अलावा यदि बात करें कि अंडमान निकोबार, क्योंकि 6 डिग्री 4 से ही शुरू हो जाता है अंडमान निकोबार, तो वहां पे है इंदिरा पॉइंट या फिर उसे पिग्मेलियन पॉइंट भी कहते हैं। तो सबसे नॉर्दर्न पॉइंट जो है हमारा वो है इंदिरा कॉल, और सबसे दक्षिणी पॉइंट जो है वो है इंदिरा पॉइंट, और ये कहाँ पे है, अंडमान निकोबार में, इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट या इसे पिग्मेलियन पॉइंट भी कहते हैं, ये अंडमान निकोबार में है। ये भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। लेकिन यदि पूछा जाए कि मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है तो वो है कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, ठीक है। पूर्वी बिंदु की अगर हम बात करें तो वो है किबिथू अरुणाचल प्रदेश में, और पश्चिमी बिंदु की अगर हम बात करें तो वो है गोहर माता गुजरात में। किबिथू और गोहर माता, तो देखिए यहाँ पे है किबिथू सत्तानवे डिग्री पच्चीस यहाँ पे, और यहाँ अड़सठ डिग्री सात यहाँ पे है गोहर माता, ठीक है। ये है इंदिरा कॉल और यहाँ पे है कन्याकुमारी, और अंडमान निकोबार में है इंदिरा पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट। अब देखिए भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत है। देखिए हिमालय कितनी सदियों से भारत की रक्षा कर रहा है, जलवायु के नाते भी, इसके अलावा बाहरी आक्रमणों को रोकने में भी। तो हिमालय की तो बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंस है, बहुत ही महत्वपूर्ण है हिमालय हमारे लिए। इसीलिए हिमालय पे सैकड़ों कविताएं लिखी गई हैं। जयशंकर प्रसाद ने कविता लिखी है, हिमगिरी के उतुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छां, एक पुरुष भीगे नैनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह। नीचे जल था ऊपर हिम था, एक तरल था एक सघन, एक तत्व की ही प्रधानता, कहो उसे जड़िया चेतन। दूर दूर तक विस्तृत था हिम, स्तब्ध उसी के हृदय समान, नीरवता सी शिला चरण से टकराता फिरता पवमान। तरुण तपस्वी सा वह बैठा साधन करता सुर शमशान, नीचे प्रलय सिंधु लहरों का होता था सकरुण अवसान। बहुत ही लंबी कविता है ये, लेकिन ये बहुत ही प्यारी कविता है। इसी तरह से बहुत सैकड़ों हजारों कविताएं लिखी गई हैं हिमालय पे, क्योंकि हिमालय की इम्पोर्टेंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए दक्षिण पश्चिम में क्या है तो अरब सागर है। ये तीन तो हम जानते हैं कि उत्तर में हिमालय, दक्षिण पश्चिम के अंदर अरब सागर और दक्षिण पूर्व में बंगाल की खाड़ी।
भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। ये बहुत ही बेसिक फैक्ट है हमारे इंडिया के बारे में। क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो बत्तीस लाख सित्यासी हजार दो सौ तिरसठ, thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three kilometre square वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है, जो कि 2.43% है पूरे विश्व के क्षेत्रफल का। भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सातवां बड़ा देश है। देखिए, हमने इससे पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया था कि सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल के हिसाब से रसिया, इसके बाद में कनाडा और तीन नंबर पे आता है यूएसए। बहुत सारे स्टूडेंट अभी भी शायद इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि यूएसए तीन नंबर पे आता है, तो आप कुछ ऑथेंटिक सोर्स को यूज करो। यूएसए, उसके बाद आता है चीन। ये हम सीक्वेंस देख चुके थे। तो भारत का स्थान कौन सा है? भारत का स्थान है सातवां, क्योंकि इसके बाद आता है ब्राजील, ब्राजील के बाद छठे नंबर पे आता है ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया के बाद सातवें नंबर का देश, विश्व का सबसे बड़ा सातवें नंबर का देश है हमारा प्यारा भारत। भारत की पूर्व से पश्चिम लंबाई जो है वो है 2933 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण अगर हम बात करें तो वो है thirty two fourteen, three thousand two hundred fourteen. देखिए ये वाली लंबाई, इस लंबाई की हम बात कर रहे हैं, ये है 2933 किलोमीटर लंबी। और अगर हम बात करें उत्तर से दक्षिण तक तो ये है 3214 किलोमीटर लंबाई, यानी भारत की उत्तर से दक्षिण लंबाई ज्यादा है पूर्व से पश्चिम की तुलना में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भारत के कौन-कौन से देशों की सीमा लगती है। तो देखिए भारत के पाकिस्तान, अफगानिस्तान। अब आपको यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है कि ये वाली जो सीमा आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो लद्दाख की सीमा अफगानिस्तान से लगती है, लेकिन प्रेजेंट में ये वाला भाग हमारे पास नहीं है। ये हम कहते हैं पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, उसके कारण। और यहाँ पे ये वाला जो पार्ट था ये पाकिस्तान ने चाइना को बेच दिया, ये हमारा हिस्सा था। हमने हिमालय को पढ़ते समय उसके बाद की क्लासेस में ये वाली बात डिस्कस की थी, मुझे ध्यान आ रहा है कि ये वाला पार्ट किस तरह से पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया था। ये वाला पार्ट जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर हम जिसे कहते हैं पीओके, उसके पास है। तो प्रेजेंट में ये वाली जो सी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है ये हमारे पास नहीं है, तो अफगानिस्तान से, लेकिन क्योंकि हम मानते हैं इसे हमारा ही भाग और है भी हमारा ही हिस्सा है ना, तो अफगानिस्तान भी पाकिस्तान भी ये क्या करते हैं, भारत से अंतर्राष्ट्रीय सीमा यानी बाउंड्री शेयर करते हैं। इसके अलावा नेपाल, चाइना है ही, क्योंकि तिब्बत का ये वाला पार्ट देखिए, तिब्बत को किसी समय में तिब्बत एक स्वतंत्र राष्ट्र हुआ करता था, लेकिन जैसे हांगकांग पे, इसके अलावा हमने देखा था ताइवान पे चाइना किस तरह से खुद का नियंत्रण बताता है, खुद का नियंत्रण कर रखा है, ठीक वैसे ही तिब्बत पे भी चाइना ने नियंत्रण कर रखा है। ये कोई वैधानिक कब्जा नहीं है, इलीगल है ये, लेकिन कर रखा है। तो चीन से भी किसकी बाउंड्री लगती है? भारत की। नेपाल से लगती है, भूटान से लगती है, बांग्लादेश से। देखिए बांग्लादेश से तो बाउंड्री कैसे लगती है कि जब भारत का विभाजन हुआ था और उस समय में पाकिस्तान जो था ये पश्चिमी पाकिस्तान था, ये पूर्वी पाकिस्तान था, लेकिन हमें ये बात पसंद नहीं आई भारत को, तो इसीलिए इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और उन्होंने कहा कि नहीं, ये पूर्वी पाकिस्तान नहीं, ये एक स्वतंत्र राष्ट्र होना चाहिए बांग्लादेश। तो उन्हीं की देन है बांग्लादेश, है ना। <laughs> चलिए देखिए, तो नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, इसके अलावा भारत की सीमा लगती है। देखिए यहाँ पे हमारा द्वीपीय यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप, और यहाँ पे ये है मालदीव। ये जो द्वीपीय देश आपको दिखाई दे रहा है ये है मालदीव। इसके अलावा श्रीलंका, ये जलीय सीमा से जुड़ा हुआ देश है। इसके अलावा यहाँ पे अंडमान निकोबार के बाद में इंडोनेशिया, ये हमारा अंडमान निकोबार है जो कि यूनियन टेरिटरी है। इसकी सीमा लगती है, जलीय सीमा लगती है इंडोनेशिया के साथ में। तो देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। म्यांमार को नहीं भूल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एक बात और ध्यान करने लायक है कि ये जो आपको मिजोरम और त्रिपुरा दिखाई दे रहे हैं, इनमें आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या ये जल के साथ अपनी तटरेखा शेयर करते हैं क्या, बिल्कुल भी नहीं। ये आपको दिखाई दे रहा है ये बांग्लादेश है और ये बांग्लादेश के पानी लग रहा है, ये यहाँ पे बे ऑफ बंगाल बांग्लादेश के सीमा, यानी ये तटरेखा जो है वो बांग्लादेश की है। पूरी तरह से लैंड लॉक हैं त्रिपुरा भी और मिजोरम भी, जबकि आपको बहुत बार अलग से मैप देखने में ये लग सकता है कि त्रिपुरा और मिजोरम के क्या तटरेखा लगती है क्या, बिल्कुल भी नहीं लगती है। त्रिपुरा और मिजोरम के तटरेखा नहीं लगती है। ये म्यांमार के साथ देखिए, मिजोरम हो, मणिपुर, नागालैंड और इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश, ये म्यांमार के साथ भी सीमा शेयर कर रहे हैं। तो ये हमारी सीमाएं हैं, इंटरनेशनल बाउंड्री हैं जो भारत शेयर करता है। देखिए भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है 15,200 किलोमीटर। बहुत सारे वनडे एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ये जो चैप्टर है इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि आपको कितनी ही बार ये क्वेश्चन देखने में मिल जाता है कि कर्क रेखा कौन-कौन से स्टेट से गुजरती है। इसके अलावा जो साढ़े बयासी डिग्री मानक रेखा हमने समय के लिए बना रखी है वो कौन-कौन से स्टेट में से गुजरती है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो आज हम वो भी डिस्कस करने वाले हैं। मुख्य भूमि की तटीय सीमा जो है वो है इकसठ सौ किलोमीटर। मुख्य भूमि से क्या मतलब हुआ भाई? मुख्य भूमि से मतलब है ये मुख्य भूमि गुजरात, गुजरात के बाद महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, इसके बाद आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। ये जो तटरेखा आपको दिखाई दे रही है इसकी हम बात कर रहे हैं, जबकि एक तटरेखा कौन सी बाकी है हमारे लिए? लक्षद्वीप की, अंडमान निकोबार की। ठीक है, देखिए, मुख्य भूमि की तटरेखा कितनी है तो इकसठ सौ किलोमीटर है, द्वीप सहित। The total coast line including island is 7516.6 kilometre. ठीक है, द्वीप सहित कुल तटीय सीमा जो है वो है, कुल तटीय रेखा ये है 7516.6 किलोमीटर। ठीक है, तो कुल कितनी हुई वो हम जोड़ लेंगे, लेकिन हमें अलग-अलग क्या ध्यान रखना है कि स्थलीय सीमा जो है वो है 15,200 किलोमीटर, मुख्य भूमि की तटीय रेखा जो है, तटीय सीमा जो है वो है 6100 किलोमीटर। अगर आइलैंड द्वीप को इंक्लूड कर दें तो इसकी संख्या हो जाती है 7516.6 किलोमीटर। अब इन टोटल को जोड़ देंगे 15,200 प्लस कुल तटीय, तो वो आ जाएगी 22,716.6 किलोमीटर, जो कि भारत की कुल सीमा है। भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। देखिए, दमन दीव और दादर नगर हवेली, जिनकी लोकेशन हम अभी देखेंगे मैप में, इनको मिला करके एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। ठीक है, तो इसी वजह से यूनियन टेरिटरी कितनी है, 8। ठीक है, 9 राज्यों तथा 4 केंद्र शासित प्रदेशों की सीमा जो है वो समुद्री तटरेखा से लगती है। 16 राज्यों तथा 2 केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाएँ पड़ोसी देशों से लगती हैं। स्थलीय सीमा की हम बात कर रहे हैं। देखिए मैप में ही देख लेते हैं कि कौन-कौन से स्टेट हैं जिनकी सीमा, स्थलीय सीमा की हम बात कर रहे हैं कि कौन-कौन से देश से लगती है, यानी अंतर्राष्ट्रीय सीमा, इंटरनेशनल बॉर्डर की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे गुजरात जो है ये इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है पाकिस्तान से। फिर राजस्थान, राजस्थान के बाद कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, इसीलिए मैप को बार-बार देखा करो, हरियाणा मत कर देना, हरियाणा के कभी भी इंटरनेशनल बॉर्डर टच नहीं होता। देखिए इस तरह से रह गया है हरियाणा। तो यहाँ पे पंजाब के, पंजाब के बाद देखिए जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी है जो कि पाकिस्तान के साथ, लद्दाख जो है ये पाकिस्तान के साथ भी, अफगानिस्तान के साथ भी, और ये वाला पार्ट चाइना के साथ, क्योंकि तिब्बत अब चाइना का ही भाग है, हम चीन देश ही कहते हैं, तो इसीलिए लद्दाख यूनियन टेरिटरी जो है ये तीन के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है, पाकिस्तान के साथ भी, अफगानिस्तान के साथ भी और चाइना के साथ भी। जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी जो कि कश्मीर के साथ, सॉरी पाकिस्तान के साथ अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है। हम बात कर रहे हैं कि भाई कितने राज्य हैं जो कि इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है, जिनके अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है, तो गुजरात, राजस्थान, पंजाब। इसके बाद हिमाचल प्रदेश के ये वाला पार्ट चीन के लगता है, उत्तराखंड चीन के साथ भी और साथ में नेपाल के साथ बाउंड्री लगती है, उत्तर प्रदेश की नेपाल के साथ बाउंड्री लगती है, बिहार स्टेट की नेपाल के साथ बाउंड्री लगती है। ये है बहुत ही प्यारा सा स्टेट सिक्किम, सिक्किम की बाउंड्री चीन के साथ उत्तर में लग रही है, पश्चिम में नेपाल के साथ लग रही है, पूर्व में भूटान के साथ लग रही है।
इसके अलावा हम बात करें असम की, तो असम के यहाँ पे देखिए भूटान के साथ बाउंड्री लग रही है, अरुणाचल प्रदेश चीन के साथ भी और यहाँ से म्यांमार के साथ, ये वाली बाउंड्री म्यांमार के साथ। नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम ये सभी म्यांमार के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहे हैं। त्रिपुरा देखिए यहाँ पे ये पूरी तरह से बांग्लादेश में, क्योंकि ये इतना पार्ट है बांग्लादेश का और ये है म्यांमार, तो ये बांग्लादेश के अंदर है त्रिपुरा। त्रिपुरा ऐसा स्टेट है जो तीन तरफ से पूरी तरह से घिरा हुआ है बांग्लादेश से, ठीक है। और त्रिपुरा की जो राजधानी है वो भी इंटरनेशनल बॉर्डर पे यहीं पे है, अगरतला। तो ये इतने स्टेट हो गए हैं। देखिए सात स्टेट तो सीधे सीधे हो गए जिनकी इंटरनेशनल बाउंड्री यानी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा लगती है। सात के अलावा सिक्किम आठवां स्टेट, बिहार और उत्तर प्रदेश दस हो गए हैं, उत्तराखंड और हिमाचल बारह हो गए हैं, पंजाब तेरह, राजस्थान फोर्टीन नंबर पे, गुजरात फिफ्टीन नंबर पे और इसके अलावा यहाँ पे सिक्सटीन नंबर पे वेस्ट बंगाल। तो सोलह स्टेट हो गए जिनकी बाउंड्री यानी स्थलीय सीमा लगती है, ठीक है। तो ये हमें रटने नहीं पड़े, मैप के थ्रू ही आपको भी याद करना है ताकि ताकि आपको ध्यान रहे कि कौन सा राज्य किसके साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। अब हम फिर से फैक्ट्स पढ़ते हैं। 19 स्टेट ऐसे हैं जो स्थल अवरुद्ध हैं। अब ये बात आपको अपने मैप में खुद से सर्च करनी है कि कौन-कौन से वो 19 स्टेट हैं जो स्थल अवरुद्ध हैं, क्योंकि हम देख चुके हैं भाई कि 28 राज्यों में से 9 राज्यों के लगती है तटरेखा। तो 9 राज्य जो तटरेखा नहीं लग रही है, 9 राज्यों को छोड़ करके जो बचे हुए 19 राज्य हैं, क्योंकि 19 और 9 कितने होते हैं, 28 होते हैं। तो 9 स्टेट हम देख चुके हैं जिनके तटरेखा लगती है, समुद्र लगता है। इसके अलावा बचे हुए 19 स्टेट तो वो स्थल अवरुद्ध हैं। आपको खुद से देखना है कि कौन-कौन से बचे हुए स्टेट हैं, ठीक है। पांच राज्यों की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा से नहीं लगती और ये स्थल अवरुद्ध भी हैं। ऐसे वाले क्वेश्चन बहुत बार पूछ लिए जाते हैं कि ऐसे स्टेट बताओ जिनके ना तो इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है और ना ही उनके कोस्ट लाइन लगती है यानी तटरेखा लगती है। तो ऐसे स्टेट कौन से हैं? एक तो है हरियाणा, एक है छत्तीसगढ़, एक है मध्य प्रदेश, झारखंड और ये है तेलंगाना। तो ये पांच वो स्टेट हैं जो कि लैंडलॉक भी हैं, इंटरनेशनल बाउंड्री भी नहीं लगती। एक बार इनको देख ही लेते हैं। एमपी तो देखिए, देखने के साथ समझ में आता है, एमपी लैंडलॉक भी है, कहीं से कहीं तक बाउंड्री भी नहीं लग रही है। एमपी के बाद में छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ लैंडलॉक भी है, कहीं से कहीं तक बाउंड्री भी नहीं लग रही है। इसके बाद में झारखंड, तो झारखंड के भी बाउंड्री नहीं लगती। बिहार के देखिए ठीक तरीके से नेपाल की बाउंड्री लग रही है अच्छी खासी, ये वाली पूरी नॉर्थ साइड नेपाल के साथ, तो यहाँ पे झारखंड हो गया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे इस तरह से है तेलंगाना, जो कि अलग हुआ है आंध्र प्रदेश से। जबकि आपको ये लग सकता है ना कि यहाँ कोस्टल लाइन आंध्र प्रदेश के लगने के कारण और आंध्र प्रदेश से ही अलग होकर के राज्य बना है तेलंगाना, तो तेलंगाना के लग सकती है, नहीं, तेलंगाना इस तरह से है। तो ये है तेलंगाना। आरटीओ नंबर तेलंगाना के टीएस से ही है, इसीलिए हमने इसे टीएस से इंडिकेट किया है, ठीक है। इसके अलावा हमने एक और कौन सा स्टेट देखा था, हरियाणा। ये पांच स्टेट आपको ध्यान रखने हैं। और देखिए दिल्ली भी कोई इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं लगती, कोई तटरेखा नहीं लगती। दिल्ली राजधानी भी है भारत की और दिल्ली क्या है, यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। इसी तरह से जो पंजाब और हरियाणा दोनों की ही कैपिटल है चंडीगढ़, तो चंडीगढ़ भी क्या है, लैंडलॉक भी है, कोई तटरेखा भी नहीं लगती है और ना ही कोई इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है। तो ये चीज़ें आपको खुद सर्च करनी है। जबकि यहाँ पे ये दोनों जो यूनियन टेरिटरी हैं कि यहाँ पे कश्मीर और इसके अलावा लद्दाख वाला पार्ट, तो ये दोनों ही क्या है, इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करते हैं। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। पांच स्टेट आपको ध्यान रखने हैं जो ना ही तो इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करते हैं ना ही तटरेखा शेयर करते हैं, यानी स्थल अवरुद्ध भी हैं। अब ये देखिए यहाँ पे ये वाला फैक्ट जानना जरूरी है कि यहाँ से निकल रही है साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा, 82 एंड हाफ लॉन्गिट्यूड, और ये कौन-कौन से स्टेट में से निकल रही है आपको दिखाई दे रहा है, नेपाल से होते हुए ये यूपी में एंटर की, यूपी के बाद में देखिए ये मध्य प्रदेश से भी निकल रही है, एमपी से भी, और इसके अलावा छत्तीसगढ़ से भी, और छत्तीसगढ़ के बाद में ये उड़ीसा से निकल रही है, ये वाला पार्ट देखिए, और उड़ीसा के बाद में ये आंध्र प्रदेश से, और फिर ये बंगाल की खाड़ी में। तो ये आपको ध्यान रखने हैं, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और इसके अलावा आंध्र प्रदेश, ये पांच स्टेट हैं जिनसे साढ़े बयासी डिग्री मानक रेखा गुजरती है, जिसको हमने हमारे भारत के समय के समय के लिए आधार बनाया हुआ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कर्क रेखा की, कि कर्क रेखा कहाँ कहाँ से गुजरती है। तो आप देखिए ये है गुजरात में एंटर किया, ये स्टेट है गुजरात, गुजरात से होते हुए ये साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा की हम बात कर रहे हैं, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये है एमपी, तो ये एमपी से भी गुजर रही है। इसके बाद में ये है छत्तीसगढ़, देखो, छत्तीसगढ़ ऐसा स्टेट है जिसमें एक दूसरे को आपस में काटती हैं कर्क रेखा और मकर रेखा। पूछा जा सकता है ना वो कौन सा स्टेट है, कौन सा राज्य है जिसमें कर्क रेखा और आ, मकर रेखा नहीं, सॉरी सॉरी, कर्क रेखा और साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा एक दूसरे को काटती हैं। यहाँ पे अभी हमने देख कर आए ना कि ये यहाँ से इस तरह से ये आई है हमारी साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा, तो साढ़े बयासी डिग्री देशांतर और यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा, ये एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटती हैं। और जब तक छत्तीसगढ़ एमपी से अलग नहीं हुआ था तो हम कहते थे एमपी में काटती हैं, ठीक है। और एमपी से दोनों ही रेखाएं गुजर रही हैं, साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा भी एमपी से गुजरती है, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा भी, लेकिन एक दूसरे के साथ कहाँ क्रॉस करती हैं ये दोनों, ये करती हैं छत्तीसगढ़ से, ठीक है। इसके बाद देखिए छत्तीसगढ़ के बाद ये झारखंड से एंटर होते हुए वेस्ट बंगाल और फिर ये बांग्लादेश, इसके बाद में त्रिपुरा और मिजोरम। तो कितने स्टेट हो गए हैं? गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये स्टेट वो स्टेट हैं जहां से साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है। देशांतर रेखाएं साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा तो पांच स्टेट से गुजरती है, और कर्क रेखा अभी हमने देख लिए। देखिए गुजरात से, राजस्थान से आठ राज्य हैं जिनसे गुजरती है। मध्य प्रदेश, अच्छा राजस्थान को शायद हमने मैप में काउंट नहीं किया। देखिए ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ से राजस्थान से है ना, यहीं पे तो माही नदी को कर्क रेखा दो बार काटती है, हमने देखा था ये वाला फैक्ट वैसे तो, क्योंकि देखिए फैक्ट घूम फिर के बहुत बार रिपीट हो जाते हैं आपके सामने। माही नदी एक ऐसी नदी है जो कर्क रेखा से दो बार गुजरती है, ये बात हम नदियों को पढ़ते समय डिस्कस कर चुके थे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि कोई कर्क रेखा एक्चुअल में गुजर रही है जिसको माही नदी दो बार काटती है, ऐसा फैक्ट हम क्यों कह देते हैं, तो काल्पनिक रेखा है। लेकिन माही नदी का जो बहाव है वो इस तरह से है कि ये कर्क रेखा को यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए हम समझ लेते हैं प्रॉपर मैनर में इस तरह से काटती है, तो ये एक बार गुजर गई, दो बार गुजर गई, ठीक है। तो इसी वजह से हम कहते हैं माही नदी जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। तो ये आठ स्टेट कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। त्रिपुरा और मिजोरम में एंटर करने से पहले साढ़े तेईस डिग्री वेस्ट बंगाल के बाद बांग्लादेश में एंटर करती है, ठीक है। और मिजोरम के बाद में कहाँ एंटर कर जाती है? म्यांमार के अंदर। देखिए मैप में देख ही लेते हैं, ये देखिए ये म्यांमार का पार्ट है, इसमें एंटर कर गई है। और म्यांमार जो है वो दक्षिण पूर्वी एशिया के देश जो हम दस कहते हैं उनमें से एक देश है म्यांमार।
मानक समय रेखा हम देखकर आ चुके हैं साढ़े बयासी डिग्री, जो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, इन पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो लगती है बांग्लादेश के साथ, चीन के साथ, पाकिस्तान के साथ, नेपाल के साथ, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान के साथ। इनका क्रम बहुत बार पूछ लिया जाता है कि इसकी सबसे ज्यादा रेखा किसके साथ लगती है और सबसे कम किसके साथ। तो देखिए बांग्लादेश के साथ कौन-कौन से स्टेट की सीमा लगती है, सबसे ज्यादा 4096.7 किलोमीटर, सबसे ज्यादा बाउंड्री जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो हम बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं। इसको हम तो ऐसे याद करते थे कि बचपन में भुआ, है ना। देखिए ये, ये शॉर्ट ट्रिक है, तो इससे आप नहीं भूलोगे, क्योंकि बुआ बहुत लाड करती हैं बच्चों के, है ना। बचपन में तो और भी ज़्यादा लाडले होते हैं भतीजे भतीजी अपनी बुआ के, तो इसी वजह से बचपन में बुआ हम ऐसे याद करते थे। आप भी चाहें तो कोई ट्रिक बना सकते हैं, इससे आप कभी भूलोगे नहीं कि सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगती है बांग्लादेश के, फिर लगती है चीन के, फिर पाकिस्तान के, फिर नेपाल के। एक भी शब्द ऐसा नहीं है जो एक देश को इंडिकेट ना करता हो, हर एक लेटर जो है वो एक कंट्री को इंडिकेट कर रहा है। बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। तो बचपन में भुआ, आप जैसे भी चाहें वैसे याद कर सकते हैं। तो बांग्लादेश के साथ सबसे ज्यादा अभी हम देख चुके हैं वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, ये त्रिपुरा तो बिल्कुल तीन तरफ से घिरा हुआ ही बांग्लादेश में है, और इसके अलावा मिजोरम, त्रिपुरा, मिजोरम, बांग्लादेश, यहाँ से कर्क रेखा भी गुजर रही है और वेस्ट बंगाल से भी। देखिए चीन, चीन के साथ दो नंबर पे इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करते हैं हम लंबाई के अंदर 3488 किलोमीटर। ये हिमाचल प्रदेश क्योंकि चीन के साथ बाउंड्री लगती है, उत्तराखंड चीन के साथ, सिक्किम हम देख चुके हैं सिक्किम के उत्तर दिशा में चीन है, और पश्चिम में नेपाल है, और पूर्व में या बिल्कुल, अ, उत्तर, अ, पूर्व दक्षिण पूर्व के अंदर भूटान के साथ। तो अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख, इनकी बाउंड्री लगती है चीन के साथ में। पाकिस्तान के साथ में बाउंड्री लगती है जम्मू कश्मीर की, पंजाब की, राजस्थान की, गुजरात की और लद्दाख की। हम देख चुके हैं कि तीन तो हैं स्टेट जो कि बाउंड्री शेयर करते हैं पाकिस्तान के साथ। कौन-कौन? गुजरात, राजस्थान और पंजाब, तीनों का क्रम यही है। अगर आप उत्तर से दक्षिण आते हो तो पंजाब, फिर राजस्थान, फिर गुजरात। और अगर हम बात करें यूनियन टेरिटरी की तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये दो यूनियन टेरिटरी हैं जो पाकिस्तान के साथ जिनकी सीमा लगती है। जब आपके माइंड में मैप होता है ना, तो उस समय आपको रटने की नीड नहीं होती है कि कौन सा स्टेट किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है।
नेपाल के साथ तो देखिए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार। उत्तर प्रदेश और बिहार दोनों के तो नॉर्थ साइड में सीधे सीधे लगता है, क्योंकि नेपाल है भी इस तरह से। देखिए अब नेपाल के इधर क्या है, उत्तराखंड है, नीचे यूपी और बिहार है इस तरह से, है ना, और यहाँ पे इस जगह से ऐसे वेस्ट बंगाल और सिक्किम यहाँ पे इस तरह से सिक्किम स्टेट है। तो ये तो बहुत सिंपल सा है बिल्कुल। मैप एक या दो बार आप अपने हाथ से ड्रॉ भी कर लेते हैं तब भी आप ऐसी वाली चीजें सीधे ही याद हो जाती हैं आपको। तो नेपाल के साथ उत्तराखंड की लगती है, उत्तर प्रदेश की लगती है, बिहार की लगती है, पश्चिम बंगाल की और सिक्किम की लगती है। म्यांमार के साथ तो आपको सीधे ध्यान आ जाना चाहिए हमारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट, नॉर्थ ईस्ट के भी अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, क्योंकि त्रिपुरा पूरी तरह से कहाँ है, एक तरफ तो भारत के बाउंड्री लग रही है, दूसरी तरफ कहाँ लग रही है बाउंड्री त्रिपुरा की, तीन ओर से तो बांग्लादेश से लग रही है, तो म्यांमार से लगने का तो कोई चांस ही नहीं है। भूटान की अगर हम बात करें तो सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश, ये भूटान के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं और मात्र 699 किलोमीटर ही बाउंड्री शेयर करते हैं। इसके बाद अफगानिस्तान, देखिए ये बाउंड्री हम देख चुके हैं कि एक्चुअल में पाक अधिकृत कश्मीर में आती है, ये 106 किलोमीटर की बाउंड्री, लेकिन क्योंकि हम उसे अपना ही भाग मानते हैं और वो है भी भारत का भाग, तो लद्दाख के साथ 106 किलोमीटर की बाउंड्री लगती है अफगानिस्तान की। अब आपको क्रम ध्यान रखना है, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। डिजिट बहुत बार वनडे एग्जाम में पूछ ली जाती है, तो एक बार आपको डिजिट जरूर ध्यान होनी चाहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं रेड क्लिफ रेखा। ये तो हमने देख लिया कौन से स्टेट के कौन सी इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है। अब हम बात करें रेड क्लिफ लाइन की, तो भारत और पाकिस्तान और भारत और बांग्लादेश, इनकी जो सीमा रेखा है, क्योंकि उसका निर्धारण एक अंग्रेज अधिकारी रेड क्लिफ ने किया था, तो इसीलिए इसे कह दिया जाता है रेड क्लिफ लाइन, इसे हम रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। तो ये किसके साथ लगती है, भारत और पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश। क्योंकि बांग्लादेश पहले पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, पाकिस्तान का ही एक हिस्सा हुआ करता था, तो इसीलिए दोनों की सीमा निर्धारण एक ही व्यक्ति ने की थी, तो इसीलिए दोनों की ही बाउंड्री क्या है, रेड क्लिफ लाइन है। मैकमोहन रेखा, तो भारत और चीन की जो रेखा है, सीमा रेखा है, वो मैकमोहन लाइन हम जिसे कहते हैं। डुरंड रेखा जो कि हमारे पास नहीं है, पाक अधिकृत कश्मीर में है, भारत और अफगानिस्तान के बीच में जो रेखा है वो कहलाती है डुरंड रेखा। अब हम देख लेते हैं कि हमारे जो जलीय पड़ोसी देश हैं, जलीय पड़ोसी देश यानी मालदीव है, इंडोनेशिया है, श्रीलंका है, तो ये किस तरह से जुड़े हुए हैं या कौन से डिग्री चैनल के द्वारा ये अलग करते हैं भारत से खुद को, ठीक है। तो 8 डिग्री चैनल जो है, और ये बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है, 8 डिग्री, 9 डिग्री और 10 डिग्री, ये तो फेवरेट रहते हैं एग्जामिनर के।
क्वेश्चन पेपर सेट करने वालों के, ठीक है। आठ डिग्री चैनल मिनिकाय को मालदीव से अलग करता है, ठीक है। आठ डिग्री चैनल मिनिकाय, मिनिकाय किसका द्वीप है? लक्षद्वीप, क्योंकि लक्षद्वीप भी क्या है, छोटे छोटे द्वीप हैं उसके अंदर, तो ये मिनिकाय द्वीप को मालदीव से अलग करता है eight degree channel. Nine degree channel जो है ये मिनिकाय को लक्षद्वीप से, यानी लक्षद्वीप के ही दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है नाइन डिग्री चैनल, यानी ये भारत में ही है, लक्षद्वीप को ही दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करता है मिनिकाय और लक्षद्वीप को। सिक्स डिग्री चैनल ये ग्रेट निकोबार को सुमात्रा, यानी सुमात्रा किसका द्वीप है? सुमात्रा, जावा, सुम्बाया, लंबोक, ये हम देख चुके हैं पिछली क्लास में कि इंडोनेशिया किस तरह से द्वीपीय देश है। तो यहाँ पे सुमात्रा द्वीप जो है उसको अलग करता है ग्रेट निकोबार से कौन? सिक्स डिग्री चैनल, यानी सिक्स डिग्री चैनल जो है वो एक तरह से इंटरनेशनल लाइन का काम कर रहा है, है ना, अंतर्राष्ट्रीय सीमा का काम कर रहा है। टेन डिग्री चैनल जो है ये अंडमान को निकोबार से अलग करता है, जैसे नाइन डिग्री चैनल मिनिकाय को लक्षद्वीप से अलग कर रहा था, वैसे ही नाइन डिग्री चैनल अंडमान यानी लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है। ग्रेट चैनल ये इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया, इन दोनों के बीच में है ग्रेट चैनल। इंदिरा पॉइंट क्या है? तो हमने देखा था कि सिक्स डिग्री फोर, छह डिग्री चार अक्षांशीय रेखा जो है, जो कि हमारे भारत की शुरुआत वहीं से होती है, क्योंकि अंडमान निकोबार का सबसे अंतिम बिंदु जो है वो छह डिग्री चार पे है, जिसको हमने नाम क्या दे रखा है, इसे इंदिरा पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट कह दिया जाता है, जो कि भारत का सबसे दक्षिणतम हिस्सा माना गया, माना नहीं गया है ही, ठीक है, भारत का सबसे दक्षिणतम हिस्सा है। लेकिन यदि पूछा जाए कि भारत के भूभाग का दक्षिणतम हिस्सा, तो वो कन्याकुमारी है, ठीक है। तो इंदिरा पॉइंट कहाँ पे है? अंडमान निकोबार का सबसे सदर्न पॉइंट है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट को इंडोनेशिया से अलग करने का काम करता है ग्रेट चैनल। पाक जल संधि, बहुत बार भारत की झीलों को पढ़ते समय हम पाक जल संधि, रामेश्वरम, आदम ब्रिज, ये सब देख चुके हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। और मैंने वहां पे आपको कहा भी था कि ये नेक्स्ट क्लासेस में हमारे काम आने वाला है, ठीक है। तो पाक जल संधि कहाँ पे है? भारत और श्रीलंका के बीच में। तमिलनाडु और जाफना प्रायद्वीप, जाफना प्रायद्वीप जो कि श्रीलंका के लिए जो लिट्टे आप नाम सुनते हैं वो बेसिकली जाफना प्रायद्वीप की ही लड़ाई है एक्चुअल में। देखिए इस पूरे मसले को तो हम किसी और दिन समझेंगे, लेकिन देखिए फैमिली मैन एक वेब सीरीज आई थी I think, जो कि बहुत ही फेमस हुई थी, क्योंकि मनोज वाजपेयी की बहुत ही शानदार एक्टिंग है उसमें। तो फैमिली मैन ही नाम है जहां तक मैं ध्यान कर पा रही हूँ, उसमें भी जाफना प्रायद्वीप दिखाया गया है बाकायदा, ठीक है, कि किस तरह से आतंकवादी घटनाएं यहाँ पे चलती रहती हैं जिनकी वजह से भारत में भी डिस्टर्बेंस होता है। ये बिल्कुल तमिलनाडु और जाफना प्रायद्वीप के बीच में है क्या? पाक जल संधि, पाक जल डमरू मध्य भी इसे कहते हैं।
कोको जल संधि तो ये है अंडमान और म्यांमार का जो कोको द्वीप है, इन दोनों के बीच में है कोको जल संधि। हमने स्थलीय जो सीमा है वो भी देख ली है और जो जलीय सीमा में जो जल संधियाँ हैं वो हमने देख ली हैं, ठीक है। समुद्री तटरेखा वाले राज्य, तो ये हम काफी बार पढ़ चुके हैं कि भाई समुद्री तटरेखा गुजरात के, महाराष्ट्र के, गोवा के, कर्नाटक के, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, मतलब पूरे भारत के प्रायद्वीपीय भारत जो है इस पे आप घूम जाओ तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये हमारे कोस्ट लाइन वाले स्टेट हैं। गुजरात से आप स्टार्ट करो और वेस्ट बंगाल तक पहुँच जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे बस ध्यान इतना रखना है कि आंध्र प्रदेश से जो तेलंगाना अलग हुआ है, तेलंगाना पूरी तरह से लैंडलॉक में आता है, ठीक है, क्योंकि तेलंगाना को हमने याद किस में किया था कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, हरियाणा और तेलंगाना, ये पाँचों वो स्टेट हैं जिनके ना तो कोई इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है, ना ही कोई कोस्ट लाइन लगती है, कोई तटरेखा नहीं लगती है। अंडमान निकोबार, हम बात कर रहे हैं कि भी तटरेखा लगने वाले एक तो स्टेट और दूसरा यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इसके क्या लगती है भाई, ये वो केंद्र शासित प्रदेश है जिसके पूरी तरह से तटरेखा लगती है, क्योंकि ये तो है ही द्वीपों में बंटा हुआ। लक्षद्वीप, अब देखिए ये तो थी हमारे भारत की बेसिक कुछ ऐसे फैक्ट जो हमें पता होने चाहिए, लेकिन अब हम हर एक स्टेट को भी तो डिस्कस करेंगे ना, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं Indian Geography, जो कि आज से आपकी क्लास स्टार्ट हुई है, इसीलिए डेमो क्लास आज यूट्यूब पे है। इसके बाद वाली क्लासेस डेली बेसिस पे ऐप पे रहेंगी, वासु कंसेप्ट ऐप जो है उस पे रहेंगी, ठीक है। तो हम बाकायदा हर एक स्टेट को डिस्कस करेंगे, क्योंकि Indian Geography और वर्ल्ड ज्योग्राफी दोनों को हम बहुत ही डिटेल में साथ में मैप का यूज करते हुए पूरी तरह से पढ़ेंगे, हर एक टॉपिक को पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये मत समझना कि अंडमान निकोबार को ठीक तरह से सारे द्वीपों को बताया क्यों नहीं, कि कहाँ पे अंडमान है, कहाँ पे निकोबार है, किस तरह से निकोबार भी द्वीपों में बटा हुआ है, कहाँ पे कार निकोबार है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे जब हम अंडमान निकोबार को पढ़ेंगे, ठीक है। लक्षद्वीप, दादर नगर हवेली और दमन दीव, इनको मिला करके एक ही यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, जबकि 26 जनवरी 2020 से पहले ये दोनों अलग-अलग यूनियन टेरिटरी हुआ करती थी। दादर और नगर हवेली अलग यूनियन टेरिटरी थी, दमन और दीव अलग यूनियन टेरिटरी थी, अब ये एक ही है। और पुदुचेरी, इन चारों के क्या लगता है भाई, इन चारों के कोस्ट लाइन लगती है, तटरेखा लगती है, ये चार वो केंद्र शासित प्रदेश हैं। क्योंकि देखिए बहुत ही सिंपल है, चार तो ये केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके तटरेखा लगती है। टोटल हमारे कितनी यूनियन टेरिटरी हैं, आठ हैं। बची चार कौन सी, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, जिनको तो अभी बनाया है तो आपको याद भी है रिसेंट में। दोनों ही क्या है, लद्दाख तो जो है वो अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से और इसके अलावा चाइना से अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो लद्दाख तो क्या है, लैंडलॉक है एक तरीके से तो।
यानी स्थल अवरुद्ध है, कहीं से कहीं तक लद्दाख की कोई तटरेखा तो नहीं लगती है, ना ही कोई तटरेखा लगती है जम्मू कश्मीर के, ना ही तटरेखा लगती है चंडीगढ़ के और ना ही दिल्ली के, ठीक है। तो ये चार वो यूनियन टेरिटरी है जिनके कोई तटरेखा नहीं लगती है। अब इसके बाद देखिए दमन दीव और दादर नगर हवेली की तो हम लोकेशन देख लेते हैं। देखिए ये गुजरात का सदन वाला पार्ट है, यहाँ पे खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी में यहाँ पे है दीव और यहाँ पे है दमन, दमन और दीव। तो ये कहाँ पे है भाई? ये कोस्ट लाइन पे है, तट रेखा पे है। इसके अलावा यहाँ पे है दादर नगर हवेली, ये इस तरह से दो पार्ट में है, दादर और नगर हवेली, ठीक है। तो दादर नगर हवेली तो कोस्ट लाइन शेयर नहीं करता, लेकिन क्योंकि अब ये पूरा एक ही यूनियन टेरिटरी है, दमन दीव दादर नगर हवेली, तो इसी वजह से हम क्या कहते हैं कि दमन दीव की क्या लगती है? कोस्ट लाइन। तो इस पूरी यूनियन टेरिटरी को किसमें काउंट करते हैं? कोस्ट लाइन लगने वाली यूनियन टेरिटरी में। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉपर मैनर में है, ये है दादरा और ये ये बाउंड्री आपको दिखाई दे रही है, इससे ऊपर है गुजरात और यहाँ है महाराष्ट्र, आपको दिखाई दे रहा है ना महाराष्ट्र, और ये है गुजरात, और यहाँ पे है दादरा और ये है सिलवासा और इसके अलावा सुरंगई, ये यहाँ पे है। ये पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, ये पार्ट, ये है दादर नगर हवेली और ये दमन आपको दिख ही रहा है और दीव जो है वो ऊपर की तरफ है गुजरात में, यहाँ पे इस जगह पे है दीव, यहाँ पे ये है दीव, ठीक है। पांडिचेरी, ये आपको खूब कंफ्यूज करता होगा। पुदुचेरी, पुदुचेरी जो है ये यनम जो कि आंध्र प्रदेश में आता है, कराईकल जो कि तमिलनाडु में आता है, माहे जो कि केरल में आता है और मूल रूप से पुदुचेरी। ये चार जगह को मिला करके, इन चार लोकेशन को मिला करके पुदुचेरी बनता है कंप्लीट यूनियन टेरिटरी, ठीक है। तो ये इनकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। देखो ये वाला स्टेट आपको दिखाई दे रहा है, देखने के साथ ही समझ आ रहा है केरल है। केरल में इस वाली जगह पे, केरल के अंदर यहाँ पे है माहे, तो ये क्या है? माहे है। इसके अलावा यहाँ पे है कराईकल, ये आपको तमिलनाडु दिखाई दे रहा है, तो तमिलनाडु में यहाँ पे कराईकल है और यहाँ पे है पांडिचेरी, पुदुचेरी खुद, पुदुचेरी जो जिला है वो यहाँ पे तमिलनाडु में है। यहाँ पे है यनम जो कहाँ आ गया है? आंध्र प्रदेश में, क्योंकि इस तरह से ना तेलंगाना, तो ये वाला पार्ट क्या है? आंध्र प्रदेश। तो ये चार पार्ट को मिला करके बनता है पुदुचेरी। तीन स्टेट हैं इसके अंदर, पुदुचेरी तीन स्टेट में है, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में और केरल में, ठीक है। पुदुचेरी का क्या इतिहास है वो तो हम हिस्ट्री की क्लास में डिस्कस करने वाले ही हैं, लेकिन हाँ यहाँ पे आपको ध्यान ज्योग्राफी के अकॉर्डिंग फैक्ट का ध्यान रखना है कि भाई तीन स्टेट में आता है पुदुचेरी, ठीक है, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में और केरल में।
और स्वयं पुदुचेरी जो जिला है वो कहाँ पे आता है? तो तमिलनाडु में आता है, ठीक है। राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है, जिसके अंतर्गत यनम आंध्र प्रदेश में है, कराईकल तमिलनाडु में है, माहे जो है वो केरल में है और मूल रूप से जो पुदुचेरी है वो तमिलनाडु के अंदर ही है। इसको सम्मिलित रूप से कहा जाता है पुदुचेरी, जो कि तीन स्टेट में चार जगहों से मिलकर के बना है, ठीक है। अब हमारा लास्ट फैक्ट आज की क्लास का, हमने क्या-क्या देख लिया है भाई? बेसिकली हमने ये देख लिया है कि लैंडलॉक स्टेट कौन-कौन से हैं, कोस्ट लाइन के लगने वाले स्टेट कौन से हैं, इसके अलावा भारत में कौन-कौन से पड़ोसी देशों की इंटरनेशनल बाउंड्री कौन-कौन से स्टेट के साथ लगती है, इसके अलावा कर्क रेखा कौन से स्टेट से गुजरती है, साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा लॉन्गिट्यूड जो है वो कहाँ से गुजरती है, कौन से स्टेट में से गुजरती है, ठीक है। और अब हम देख रहे हैं कि दिल्ली एनसीआर में, दिल्ली एनसीआर जो है उसमें कौन-कौन से जिले आते हैं, क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो हरियाणा से फरीदाबाद, गुरुग्राम, मेवात। अब देखिए मेवात जो है इसे आप एक बार अलग रखिए, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, झज्जर, पानीपत, पलवल, भिवानी, महेंद्रगढ़, जींद और करनाल। बेसिकली तो ये हरियाणा या फिर जो डीएसएसबी के पेपर होते हैं उनमें ऐसी बात पूछी जा सकती है कि इतना डीप में कि एनसीआर में जिले कौन-कौन से आते हैं, एनसीआर में कौन से कौन से स्टेट के जिले आते हैं। तो देखिए एक तो हरियाणा के, एक यूपी के और एक राजस्थान के। देखिए राजस्थान की बाउंड्री नहीं लगती है कहीं पे भी दिल्ली के, दिल्ली के बाउंड्री किसकी लगती है? यूपी की और हरियाणा की। लेकिन फिर भी राजस्थान के दो जिले इसमें दिल्ली एनसीआर में आते हैं और वो कौन से हैं? अलवर और भरतपुर। और इसी को क्या कहते हैं? मेवात कहते हैं। मेवात इसी क्षेत्र को कहते हैं, अलवर और भरतपुर वाले को, ठीक है। तो ये बात एक एक्सेप्शनल ऐसा केस है कि ये भी राजस्थान तो टच नहीं होता, बाउंड्री नहीं लगती दिल्ली से, उसके बावजूद राजस्थान के दो जिले जो हैं वो दिल्ली एनसीआर में आते हैं, भरतपुर और अलवर, ठीक है। बाकी ये जिले आप एक बार मैप में भी देख लेना, दिल्ली का मैप प्रॉपर मैनर में देखना कि दिल्ली के ईस्ट में कौन से जिले लग रहे हैं, वेस्ट में कौन से लग रहे हैं, नॉर्थ में कौन से और साउथ में कौन से, ठीक है। ये आप मैप में बाकायदा देखना। यूपी से मेरठ, क्योंकि देखिए दिल्ली से निकलते ही कुछ 50-60 किलोमीटर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पड़ते समय बाकायदा मेरठ से, मेरठ की हमने बात की थी, है ना। तो मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर और शामली। देखिए दिल्ली के आसपास के जो एरिया हैं उनमें मेट्रो से कनेक्टिविटी इतनी शानदार हो गई है कि दिल्ली से गुड़गांव पहुंचने का आपको पता ही नहीं चलता। दिल्ली से नोएडा, नोएडा कहाँ है? यूपी का है, लेकिन दिल्ली से नोएडा पहुंचने का आपको पता ही नहीं चलता है। तो ये दिल्ली एनसीआर धीरे-धीरे बढ़ता ही जा रहा है। यहाँ पे जो ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी है उसे लगातार बूस्ट किया ही जा रहा है, है ना, लगातार उसको बढ़ावा दिया जा रहा है। तो बहुत बार हो सकता है कि किसी भी पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन आ जाए तो आप डील कर ले जाओ, तो इसको आप बाकायदा मैप में देखेंगे, ठीक है। दिल्ली एनसीआर को, दिल्ली का बाकायदा मैप देखना है आपको।
तो ये आपका बेसिकली क्या है, होमवर्क है, ठीक है। जनरली होमवर्क मैं देती नहीं हूँ, लेकिन आज है आपके लिए ये होमवर्क है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।